नफ्सकार पिरिया जनों आप सबका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आपकी अपनी शुब चिंतक हमारा श्रादपक्ष चल रहा है और श्रादपक्ष में हम पित्रों के लिए नाना परकार के दानपुन्य कर रहे हैं हमें अपने पित्रों के शान्ती के लिए उनकी मौक्ष प्राप्ति के लिए उनकी संतुष्ट्री परदार करने के लिए कौन-कौन से विशेश दान करने चाहिए इस सबंद में विस्तारपूर्व बर्नन गरुड प्राण में किया गया है इस संद्रम में पक्षिक गरुड बगवान किष्ण से अनेकों प्रकार के प्रेशन पूछते हैं और बगवान किष्ण गरोड को बदराते हैं कि मुनिश्य योनी में जर्म लेने के पश्चात जब एक्ति की मिर्तिव प्राप्त होती है तो अनेकों प्रकार के कष्ट होते हैं यदि उसने सत्कर्म किये हैं तो उसे सुक्द मृत्यू प्राप्त होती है यह अन्वव भूत पीड़ा दायक होता है अगर उसने अनेकों प्रकार के बुरे कर्म किये हैं तो उसे अनेक प्रकार के कष्ट होते हैं यदि उसने सत्कर्म किये हैं तो उसे सुक्द मृत्यू प्राप्त होती है यह अन्वव भूत प्रदान करने वाली लवन जो है ये उसका रस है या प्राणियों की समस्त कामनों को सिद्ध करने वाला है लवन के बिना अनरस उतकट अर्थारत नय अभियक्त होते हैं और नाई सुसवादू होते हैं इसलिए लवन रस पित्रों को पिरिये होता है और स्वर्ग को परदान करने वाला है या लवन रस भगान विश्ण के शीर से उत्पन हुआ है इस बात को जानने वाले योगिजन लवन का दान करने को कहते हैं इस पिर्थिव पर यदि ब्रामन क्षत्रिय वेशे इस्त्रिता शुद्र वरन के आतुर व्यक्ति के प्राण नहीं निकलते हों तो उसके लिए सुरुक कदवार खोड़ने के लिए लवन का दान देना चाहिए तो भाई वेनों लवन का दान सबसे उत्तम माना है पंडित लोग सुतंतर रूप से भी लवन दान करने की इच्छा रखते हैं क्योंकि यह लवन रस विश्णो के शीर से उत्पन हुआ है इस विपर्थि पर मरनासन प्राणी के प्राण जब न होता है वह उसके आगे रखा हुआ मिलता है इस तरह से पापों को बसमात करके सर्ग लोग में सुपुरु करने के लिए आप अपने पित्रों के लिए लोवन का दान करें यानि के नमक का दान करें नमक का दान करने से पित्रों के लिए सरंगलोग के द्वार खोल जाते हैं तो भाई बेनो आपने ये जाना आज की हमने बात करी इस बात पर की नमका का दान जो है वो सबसे बड़ा दान है उत्वच्ण है सवर्ग लोग का हमारे पित्रों के लिए सवर्ग लोग का दुरवाजा खोल देने वाला है तो भाई बैनों आप भी अपने पित्रों के लिए नमक का दान अवश्य करें जो बहुत ही जरूरी है इस तरह से अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो गिर्पया लाइक क केर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद